मुश्कार मैं हूँ अध्यापक मुकेश जीपियाश चोशाला और आज हम सीख रहे हैं आटे से एक सुन्दर सा और प्यारा सा अपुल बनाना तो आए शुरू करते हैं आप घर में ही मौजूद एक आटार लीजिए उसकी लोई बनाईए और ऐसे एक चपासी चार की कर लीजिए मैंने इसे पहले ही बना के रखाया आकरती आपको गोला कार्ट में लेनी होगी अगर गोला कार आपको नहीं बनाना आता तो आप उसको किसी बर्तनी के साथ साथ का बनाने इसके बिल्कुल बीच में से आपको काटना इसको ऐसे और यह ऐसे अब आपको क्या करना होगा एक जो यह हिस्सा आपका यह एक हिस्सा उसको आपको एसे यूं रोल करना है इस और से गोल गोल अराम से और गोल करना आपको इसके आधे भाग तक ऐसे अब क्या करना आपको यहाँ पर ऐसे निसान करना है पैन से चमत से चाकु से आप कर सकते हैं ऐसा आप फोक्स करें जरा और इसके बीच भाग में ऐसे एक रेखा लगाएं और यूं आप उसे पत प्रतिक आकार दे देंगे यूँ और फिर इसको इन दोनों हिस्सों को पिछे की और ले जाकर आपको यूँ ऐसे मिला देना है आपका समय खराब ना हो इसलिए मैंने पहले बना के रखा है ये आप आगे क्या करना है इनको लेकर आपको तीन एक दिशा में आप रख इस और इस और आप रखेंगे ऐसे आप रखेंगे और सबी को आपने प्रेस कर देना है यूँ मिला देना है यूँ इससे आपका एक फूल क्या करती है आपकी त्यार हो जाएगी आप आपको क्या करना है एक छोटी सी और आपको चपाथी लेनी होगी ऐसे चोटी सी उसके चार हिस्से आपने ये बना लेना है ये और ये ऐसे ही और इसके बीच वाले हिस्से को आपने ऐसे यूँ बना देना है चारों पत्तियों को आपने ऐसे ऐसे करना है ताकि यह फूल की शेफ ले ले ऐसे अब इससे उठाकर हमने इसके बिल्कुल बीच ओ बीच रख देना है अब क्या करना है नीम की नमोरी आप ले सकते हैं या कोई मनके मेरे पास मनके भी है यह नीम की निमोरियां है इनको मैं भी तोड़के लाया हूँ इनसे हम इनको सजाएंगे ऐसे यह देखिए ऐसे और यह ऐसे बीच के हिस्से में आप ऐसे कोई भी मनका या बड़ा मनका या नीम की निमोरी लगा सकते हैं हुली जी बहुती थोड़े समय में बहुती असानवीदी से आपका आटे से फूल बनकर तेयार तो आप भी गर बैठे बैठे अपनी बोरियत को कीजिए दूर और अपने हुनर को बाहर निकालिए अपना हुनर दिखाईए अगर आप चाहें तो आपका फूल मुझसे भी बेहतर बन सकता है एक बार बनातर देखें तो आज के लिए बस इतना ही तो भेनेवाद कर देखें